Hello friends, welcome YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से हम एक नए वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज जो वीडियो की आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है वो आप सभी के साथ में लेकर आ चुका हूँ। यानी कि आप सभी को पता है RIMS की तरफ से आपके पास बहुत ही जल्द अहम वैकेंसियाँ हैं वो आपकी आने वाली हैं, तो उसके बारे में कंप्लीटली जो जानकारी है वो आप सभी को हम प्रोवाइड करवाएंगे। तो RIMS के अंदर आपको यहाँ पर जो जानकारी देने वाला हूँ वो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपकी वैकेंसी है वो कब तक आएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूँ कि जो RIMS की तरफ से यानी कि RIMS इम्फाल की तरफ से जो वैकेंसी आपकी निकाली जाती है वो आप कभी भी जो पर्सनल जो परमानेंट रेगुलर कैडर की जो भर्ती होती है वो हमेशा NORCET के अंदर ही ऐड होकर आती है। तो इस बार भी आप सभी के लिए RIMS की तरफ से बड़ी भर्ती आपको देखने को मिलेगी। कितनी पोस्ट रहेंगी, कौन-कौन एलिजिबल क्राइटेरिया क्या रहेगा, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि वो पोस्ट NORCET 7 के अंदर ऐड होंगी या नहीं होंगी, इसके बारे में भी आप सभी को यहाँ पर क्या प्रोवाइड करवाऊंगा, कंप्लीटली जो इन्फॉर्मेशन है वो आप सभी को यहाँ पर प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। सबसे पहले देख लीजिएगा आपको परमानेंट आपको यहाँ पर जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी RIMS की तरफ से। असेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी यहाँ पर क्या रहने वाली है, एज लिमिट आपकी क्या रहेगी, सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो असेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी रहेगी बीएससी हॉन्स नर्सिंग और बीएससी नर्सिंग जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसी को यहाँ पर अप्लाई करेंगे। पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो भी क्या कर सकते हैं, इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे, इस पोस्ट को अप्लाई करेंगे। साथ में जीएनएम कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, 2 ईयर का एक्सपीरियंस, 50 बेडेड हॉस्पिटल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। यानी कि कुल मिला के अगर मैं आपको बात करूं इस परमानेंट नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी के लिए बीएससी नर्सिंग जो कैंडिडेट है वो यहाँ पर एलिजिबल होंगे। पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो भी क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जो जीएनएम कैंडिडेट है, जीएनएम कैंडिडेट भी इस वैकेंसी को अप्लाई करेंगे। लेकिन जीएनएम कैंडिडेटों को यहाँ पर क्या किया गया है, 2 ईयर का आपका मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है और वो भी 50 बेडेड हॉस्पिटल का, ठीक है। अगर आपके पास 50 बेडेड हॉस्पिटल का 2 ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप क्या कर पाएंगे, इस पोस्ट के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, इस पोस्ट को यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो 30 ईयर आपकी क्या रहेगी, एज लिमिट रहेगी, यानी कि 18 से 30 ईयर तक के जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसी को क्या करेंगे, यहाँ पर अप्लाई करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूँ, 18 से 30 ईयर के कैंडिडेट अप्लाई तो करेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया गया है गवर्नमेंट रूल के हिसाब से, ठीक है। यानी कि जो गवर्नमेंट का रूल है उस हिसाब से यहाँ पर जो रिलैक्सेशन है वो आपको प्रोवाइड किया गया है। किस प्रकार से रिलैक्सेशन रहने वाला है उस चीज़ के बारे में भी आपको डिटेल में चर्चा करने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, आपको बता दूँ जो ओबीसी कैटेगरी है, ठीक है, ओबीसी कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी के लिए आपको 3 ईयर का जो रिलैक्सेशन है वो आपका रहने वाला है। एससी और जो एसटी कैटेगरी है, एससी और एसटी कैटेगरी के लिए आपका 5 ईयर का रहेगा। और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, यानी कि जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट है, फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेटों के लिए यहाँ पर जो 10 ईयर का आपका रिलैक्सेशन है वो आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि ये आपका क्या रहेगा, मैक्सिमम एज लिमिट आपकी 30 ईयर रहे। इसके अलावा आपका जो रिलैक्सेशन है वो आपको प्रोवाइड किया गया है। यानी कि जैसे एग्जाम्पल आपको मैं बता दूं कि ओबीसी कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट हैं 30 ईयर तक के कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई करेंगे तो इसमें आपको रिलैक्सेशन 3 साल का रहेगा। यानी कि टोटल आपको ओबीसी कैटेगरी के 30 ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी को अप्लाई करेंगे, ठीक है। यानी कि इस प्रकार से आपका क्या रहेगा, अप्लाई करने का आपका ऑप्शन रहेगा। इस प्रकार से आप क्या करेंगे, इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। ये तो हो गई आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में बात, एज रिलैक्सेशन के बारे में बात, ठीक है। उसके बाद मैं आपको रिजर्वेशन आप, आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर क्या-क्या रिजर्वेशन आपका रहेगा। क्या यहाँ पर आपको गवर्नमेंट रूल के हिसाब से जो रिजर्वेशन है वो आपको देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, उस चीज़ के बारे में भी आपको अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा। सबसे पहले आपको बता दूं जो रिम्स इम्फाल की वैकेंसी है, ठीक है, जो हाल फिलहाल अभी दो या तीन दिन के अंदर आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आपका रिलीज होने वाला है। ये आपकी वैकेंसी जुड़ेगी किसके अंदर, नॉरसेट सेवन के अंदर, ठीक है। यानी कि नॉरसेट सेवन के अंदर आपकी ये वैकेंसी क्या है, जुड़ने वाली है रिम्स इम्फाल की तरफ से। बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन रिलीज होगा और उस नोटिफिकेशन के पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो इतनी ज़्यादा पोस्ट तो नहीं आएंगी इस बार रिम्स इम्फाल की तरफ से, क्योंकि पिछले टाइम यहाँ पर अच्छी पोस्ट निकाली गई थी, तो इस बार आपकी पोस्ट थोड़ी कम रहेंगी, लेकिन पोस्ट आपकी यहाँ पर क्या आने वाली है, ज़रूर आने वाली है। और रिम्स इम्फाल की तरफ से नॉरसेट सेवन के अंदर ऐड होने वाली है। तो इस प्रकार आप सभी को पता है कि जो रिम्स इम्फाल है सेंट्रल गवर्नमेंट का जो इंस्टीट्यूट है वो आपको यहाँ पर है, तो इस वजह से इसका जो एग्ज़ाम है, इसका जो पोस्ट का जो शेड्यूल है वो हमेशा किसके द्वारा, नॉरसेट के द्वारा ही करवाया जाता है, यानी कि एम्स दिल्ली के द्वारा यहाँ पर करवाया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है इसके अंदर, ठीक है। आपको और भी डिटेल में चर्चा करेंगे यहाँ पर कि किस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं। आपको फ़ोन नंबर दिए गए हैं, इस फ़ोन नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेल भी आप कर सकते हैं। Regional institute of the medical science Imphal Manipur, जैसा कि आप सभी को पता है रिम्स की वैकेंसी आपकी कहाँ है, रिम्स इम्फाल मणिपुर के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। यानी कि अगर मैं बात करूं तो सबसे शानदार भर्ती आपकी रहने वाली है, परमानेंट भर्ती रहेगी। सैलरी आपको यहाँ पर लेवल सात के हिसाब से मिलेगी, इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान रखें। सैलरी आपकी लेवल सात के हिसाब से ही यहाँ पर मिलने वाली है। सैलरी वही आपका बेसिक क्या रहेगा, चौवालीस हज़ार नौ सौ आपका क्या रहने वाला है, बेसिक रहने वाला है। इसके अंदर आपका टीए जुड़ेगा, डीए जुड़ेगा, एचआरए जुड़ेंगे, अनाउंस जुड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ें जोड़कर ऐड करके इस भर्ती का जो फाइनल आपका जो सैलरी निकल कर आती है वो निकल कर आती है लगभग आपको एटी थाउजेंड के आसपास, ठीक है। यानी कि सेवेंटी फाइव से एटी थाउजेंड के आसपास आपकी यहाँ पर जो सैलरी है वो आपको देखने को मिलेगी। बहुत ही प्यारी सी आपकी क्या रहेगी, सैलरी रहेगी। वैकेंसी भी आपकी परमानेंट रहेगी, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट की भर्ती आपकी नहीं रहने वाली है, ठीक है। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा उठ रहा था उस चीज़ की मैं आपको अपडेट प्रोवाइड करवा रहा हूँ कि एम्स नॉरसेट बंद होने जा रहा है। मैंने आपको कुछ टाइम पहले एक बड़ी अपडेट दी थी एम्स नॉरसेट से रिलेटेड, क्या वास्तविकता में एम्स नॉरसेट बंद होने जा रहा है या फिर नॉरसेट की जो भर्ती है, नॉरसेट का जो एग्जाम है वो बंद किया जाएगा। तो इस चीज़ से रिलेटेड आपको कम्प्लीटली पीडीएफ आ चुकी है मेरे पास। उस कम्प्लीटली पीडीएफ की डिटेल भी आपको बताने वाला हूं, उस पीडीएफ की जानकारी भी आपको देने वाला हूं, डिटेल वीडियो भी आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं कि उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं, कौन-कौन सी इंस्टीट्यूट है कौन कौन सी एम्स हैं जो कॉन्टैक्ट पर गई हैं, क्या वास्तविकता में जो एम्स हैं वो कॉन्टैक्ट पर गई हैं या नहीं गई हैं, इन सभी चीज़ों की जानकारी आप सभी को प्रोवाइड करवाऊंगा। आप सभी के साथ बहुत ही जल्द डिटेल वीडियो लेकर आ रहा हूँ। एम्स नॉरसेट बंद होगा या नहीं होगा इससे रिलेटेड, तो उस चीज़ को आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, क्योंकि मैंने जितनी भी रिसर्च की है, जितने भी मैंने साथियों से मिला हूँ, सभी ने बोला कि वास्तविकता में वो लेटर बिल्कुल सत्यता की ओर जा रहा है, यानी कि नॉरसेट के एग्ज़ाम है, यानी कि जो एक कॉमन जो आपका एग्ज़ाम करवाया जाता है, कॉमन एलिजिबिलिटी जो एग्ज़ाम करवाया जाता है, वो बंद होने के चांस हो सकते हैं, यानी कि आगामी नॉरसेट तक हो सकता है कि ये नॉरसेट की प्रक्रिया डिस्टर्ब हो जाए। तो इस चीज़ के बारे में आप सभी के साथ डिटेल वीडियो मैं लेकर आ रहा हूँ, डिटेल अपडेट आप सभी के साथ मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। तो इस चीज़ का बिल्कुल निश्चिंत रहिए, इस चैनल के साथ जुड़ जाइए। आपको एक एक आपको नर्सिंग से रिलेटेड जितने भी अपडेट हैं सभी अपडेट आपको मैं यहाँ पर टाइम से मिलती रहेंगी। ऑल ओवर इंडिया की जितनी भी अपडेट है सभी अपडेट आपको मैं कंप्लीटली जानकारी प्रोवाइड करवाऊंगा, कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आपको मैं प्रोवाइड करवाऊंगा। तो यही एक आपको अपडेट देनी थी। रिम्स इम्फाल की तरफ से वैकेंसी आ रही है, नॉरसेट सेवन के अंदर ऐड होगी, साथ में आपको नॉरसेट बंद होगा या नहीं होगा इसकी भी जानकारी फुल डिटेल वीडियो आप सभी के साथ बहुत ही जल्द लेकर आऊँगा। तो आपको वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर शेयर करना है, जिससे सभी को पता चल सके कि आगामी दिनों में क्या होने वाला है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आती रहेंगी। ऑल ओवर इंडिया नर्सिंग की अपडेट आपको टाइम से पहुंचाता रहूँगा। तो वीडियो को शेयर करें। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Thank you so.